हेलो दोस्तों, नमस्कार। उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज का वीडियो काफ़ी इंफॉर्मेटिव होने वाला है। दोस्तों, हम आज बात करेंगे फाइनेंशियल क्राइसिस, वित्तीय संकट क्या होता है और फाइनेंशियल Economic Slowdown, आर्थिक मंदी। सबसे बड़ा मुद्दा ये होता है कि अगर आप स्टॉक मार्केट के यूज़र हैं, म्यूचुअल फंड में काम करने वाले यूज़र हैं, एलआईसी के यूज़र हैं, Share Market में काम करने वाले यूज़र हैं, या फिर क्रिप्टो मार्केट में काम करने वाले हैं, या फिर आप आने वाले अपने फ्यूचर में कुछ सालों या छः महीने के अंतर कुछ आपकी प्लानिंग है, तो आपको इसके बारे में खबर होनी चाहिए कि अभी वर्ल्ड मार्केट क्या कह रही है। इसके संदर्भ में हम बात करते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और स्टार्ट करते हैं एक डिस्क्लेमर के साथ। यहाँ पर दी जाने वाली सभी जानकारी गूगल से ली गई है और न्यूज़पेपर से भी ली गई है। इसके साथ साथ हम किसी फाइनेंशियल investment की गारंटी नहीं देते हैं। कृपया अपना ओन स्टडी ज़रूर करें, उसके बाद ही कोई स्टेप लें। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फाइनेंशियल Economic Slowdown क्या होता है, आर्थिक मंदी। फ्रेंड्स, आर्थिक मंदी ऐसा सिचुएशन होता है जहां पर इकोनॉमिक व्यवस्था जो होती है, बाजार की व्यवस्था होती है, मांग पूर्व की व्यवस्था होती है, यहाँ पर थोड़ी अव्यवस्था में आ जाती है। ये अव्यवस्था एक साल चल सकती है, छः महीना चल सकती है, कभी-कभी दो साल भी चल सकती है, या धीरे-धीरे एक साल तक चलती है और धीरे-धीरे वो असर उसका दो साल तक दिखता है। ऐसा देखा गया है कई बार। जैसे अगर भारत की बात करें तो भारत में अभी तक दो बार आर्थिक मंदी का सिचुएशन देखा गया है। एक तो सन उन्नीस सौ इक्यानवे में, जिसकी वो खुद की गलती थी, और एक 2008 का। 2008 का आर्थिक मंदी क्रिप्टो की जन्मदाता उसी वजह से हुआ था, क्योंकि वो वर्ल्ड वाइड हुआ था, उसमें कोई भारत की गलती नहीं थी। यानी कि भारत उस संकट को झेला है, इस वजह से हम इसकी चर्चा कर सकते हैं कि 2008 का दौर भी भारत ने झेला है। आर्थिक मंदी उस समय ग्लोबली हुई थी। बाकी उन्नीस सौ इक्यानवे वाली जो भारत की आर्थिक मंदी थी वो पर्सनल, अ, किस, किसी वजह से, ग्लिच की वजह से हुआ था। उस समय हुआ क्या था कि, अ, सरकारी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन से, अ, सरकारी खजाने से, सरकारी ट्रेजरी से बहुत ज़्यादा भुगतान कर दिए गए थे, इस वजह से थोड़ी सी अव्यवस्था आ गई थी। बाकी फिर गोल्ड को गिरवी रख करके किस तरीके से गवर्नमेंट को, अ, डिरेलमेंट होने से बचाया गया और फिर गाड़ी पटरी पर ला के इकोनॉमिक का सही रास्ता चुना गया और फिर उसको उस पर कंट्रोल किया गया। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करते हैं इसी सिलसिले पर कि आर्थिक मंदी से निपटने के लिए पहली बात तो इसको समझना बहुत, अ, ज़रूरी कि आर्थिक मंदी, Economic Slowdown और वित्तीय संकट यानी कि Financial Crisis, दोनों में अंतर क्या है। बहुत ज़्यादा हम डीप में नहीं बताएंगे, नहीं तो पूरा वीडियो इसी पर हो जाएगा, बहुत सारा कवर करना है पॉइंट वार। तो जब ये आर्थिक मंदी होता है तो यहाँ पर क्या होता है, सबसे पहले सबसे पहले होता है बाजार की जो व्यवस्था होती है गड़बड़ हो जाती है, आपके पास खरीदने के लिए पैसे नहीं रहेंगे। अब आप सोचोगे कि अरे सर आज कैसा बात कर रहे हो, आज डरा क्यों रहे हो? तो फ्रेंड्स हम डरा नहीं रहे हैं, ये मार्केट से कुछ न्यूज़ निकल के आ रही है, इसी के बारे में थोड़े से हम चर्चा करेंगे। आने वाले कुछ समय में हो सकता है कि आपके जो फ्यूचर सपने, कुछ गैजेट खरीदने वाले हो, कुछ महंगे आइटम खरीदने वाले हो, तो आने वाले समय में हो सकता है थोड़ा सा आपको सतर्क रहने की ज़रूरत है। अगर इन्वेस्टमेंट डालने जा रहे हो तो सतर्क रहने की ज़रूरत ज़रूरत है। Economic Slowdown, आर्थिक मंदी में होता क्या है कि बाज़ार पूरी तरीके से स्लो डाउन पड़ जाता है। ना तो कस्टमर के पास खरीदने के लिए पैसे होते हैं और ना ही सेलर के पास देने के लिए ही होता है, क्योंकि उनके पास आवक नहीं होता है, यानी कि पूर्ति, मांग और पूर्ति की पूरी जो सिस्टम होती है वो डिरेलवेंट हो जाती है। इसी को आर्थिक मंदी कहते हैं। अच्छा, यहाँ पर बैंकों का क्या होता है, बैंकों की अहम भूमिका इस फील्ड में होती है जब आर्थिक मंदी रहती है उसको उबारने के लिए, और कहीं ना कहीं उसी की जिम्मेवारी इसको लाने के लिए भी होती है। मतलब उसी की वजह से उस डिरेलमेंट, यानी कि जब ये आर्थिक मंदी डिरेलमेंट होती है, आर्थिक मंदी जब आती है तो कहीं ना कहीं बैंकें भी जिम्मेवार होती हैं। तो यहाँ पर आप समझिएगा कि बैंकें किस तरीके से जिम्मेवार होती हैं। कभी-कभी होता क्या है कि आपका पैसा बैंक में है और फिर भी आप उसको निकालने जाते हो ज़्यादा मात्रा में, थोड़े मात्रा में तो मिल जाते हैं। आर्थिक मंदी में ऐसा देखा गया है कि जब बैंकों में बड़ी-बड़ी लंबी-लंबी लाइन लगती है, एटीएम के बाहर बड़ी-बड़ी लंबी-लंबी लाइन लगती है, तो वहाँ पे क्या होता है कि आप अपना ही पैसा निकालने जाते हो, आपको नहीं मिलता है। आर्थिक मंदी का सबसे बड़ा उदाहरण है। अगर आपके पास प्रोडक्ट बेचने के लिए है तो आप बेचने के लिए रेडी रहोगे, लेकिन कस्टमर ही नहीं मिलेगा, क्योंकि कस्टमर के पास पैसे नहीं है बाई करने के लिए। ठीक है, तो कहने का मतलब है कि पूरी व्यवस्था खतरनाक सिचुएशन में आ जाती है। बैंक के हाथ खड़े कर देते हैं कि हम पैसे नहीं दे पाएंगे, क्योंकि बैंकें डूबी हुई रहती हैं। ज़्यादातर के बैंकें लोन दी हुई रहती हैं, उनका पैसा रिटर्न नहीं आ पाता, इस वजह से वो आपको कैश नहीं कर पाते हैं। कंपनियों में जॉब नहीं मिलती है, और जिस जिनको जॉब मिली है उसमें से क्या होता है कि लगभग लगभग 40 से 50-60% कर्मचारियों को बाहर कर दिया जाता है कि हमारे पास हाथ खड़े कर देते हैं कि हमारे पास पैसा ही नहीं है पेमेंट देने के लिए। ठीक है, वहाँ पर कच्चे माल नहीं आ पाते, बहुत सारे इसके रीज़न हो जाते हैं। एक एक साथ ये सब होता है और ये कभी-कभी होता है, हो सकता है 10 साल में, हो सकता है 15 साल में, हो सकता है 20 साल में। जैसे उन्नीस सौ इक्यानवे की घटना करी जाए तो हम लोगों के बहुत पहले, ठीक है, तब तो शायद बहुत सारे लोग पैदा भी नहीं हुए थे। और 2008 वाले तो मालूम है, बाद में पढ़ा, 2010-11 में हमने पढ़ा, 2008 में ऐसी घटना हुई थी वर्ल्ड वाइड। तो इसी के बारे में बात करेंगे। तो इससे उबरने के लिए सरकार क्या करती है कि इसमें क्या होता है, कभी-कभी महंगाई बढ़ जाती है, कभी-कभी महंगाई घट जाती है, दोनों होता है इस सिचुएशन में। तो अक्सर देखा गया है कि जैसे अभी के पूरा वर्ल्ड के मार्केट में इंडिया के मार्केट को लेकर के रिलेट करके देखा जाए तो महंगाई हर साल इंक्रीज़ हो रही है, तो घटने का तो सवाल ही नहीं होता। घट जाए तो थोड़ी बहुत अच्छा ही है, लेकिन घटती क्यों नहीं है इसका भी बड़ा रीज़न है, और बढ़ ही क्यों रही है, लगातार बढ़ती जा रही है, इसका भी एक रीज़न है। तो इसी पर थोड़ी सी चर्चा बताएंगे। आर्थिक मंदी, आर्थिक मंदी में जैसे मैंने बताया कि सब कुछ अव्यवस्थित हो जाता है, कस्टमर को कोई सामान बाई करना है तो उसके पास पैसे नहीं है या कम है, यूँ कहो तो अभी कुल मिला के अलर्ट होना है। आगे आने वाले कुछ समय में ऐसे सिग्नल्स मिल रहे हैं। जैसे अभी यूरोपियन मार्केट देखोगे तो महंगाई से बहुत परेशान है, अमेरिका की मार्केट देखोगे महंगाई से बहुत परेशान है। अभी हाल ही, अभी कल की ही न्यूज़ है, जर्मनी की सिचुएशन ठीक नहीं है, वहाँ पर लोग बहुत खर्चे काट कपट कर जीवन यापन करने को अब, यानी कि मध्यम वर्ग की हम बात कर रहे हैं, कुछ अगर चुनिंदा जो एक अपर रिचनेस की जो अपर लाइन है, अगर उसमें कुछ यूज़र कुछ उनकी स्थिति सही है तो ये नहीं मानना चाहिए कि सबकी स्थिति सही है। जैसे अपने इंडिया में अगर टोटल पॉपुलेशन की 10% इकोनॉमिक किसी भी कंडीशन में सही ही रहती है तो इसका मतलब है अब 90% को उसी तरीके से नहीं समझ लेना चाहिए, कहीं ना कहीं ये भी आपको देखना है। मध्यम वर्गीय परिवार की बात करी जाए तो लगभग 50% जनसंख्या, पॉवर्टी लाइन की बात करी जाए तो 30% 40% जनसंख्या उसमें भी आ जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको रिलेट करके देखना है। तो यहाँ पे व्यवस्था जिस तरीके से होती है, मार्केट से पैसा धीरे धीरे गायब होने लगता है। ये पैसे कहाँ जाते हैं समझ में नहीं आता। जैसे ही आर्थिक मंदी शुरू होती है, स्टार्टिंग में वर्ल्ड मार्केट होती है, जैसे बहुत सारे विदेशी कंपनियां होती हैं, भारत में भी इन्वेस्टमेंट करती हैं, भारत की बड़ी बड़ी कंपनियां मार्केट में इन्वेस्टमेंट करती हैं, कंपनियां कुछ ना कुछ प्रोडक्ट बनाती हैं, बड़े बड़े इन्वेस्टमेंट करती हैं, लोगों को जॉब मिलता है, तो वो क्या करती हैं, अचानक से पैसा निकालने लगती हैं मार्केट से, तो मार्केट में हड़कंप मच जाता है, जैसे भूकंप होता है, ठीक है। तो पैसा निकलने लगता है और लोगों को समझ में नहीं आता क्या हो रहा है, मार्केट से पैसा गायब होने लगेगा। अभी लेटेस्ट में आरबीआई ने भी यही चीज़ चेतावनी जारी करी है कि मार्केट से करीब करीब 100 बिलियन डॉलर एग्जिट होगा, एग्जीक्यूशन होगा, यानी कि वो निकाले जाएंगे। तो जब निकाले जाएंगे, और ये जब से न्यूज़ आई है तब से मार्केट डाउन हो रही है। याद कीजिए कि Share market कंटिन्यू डाउन क्यों हो रहे हैं, यही रीज़न है। जब से आरबीआई ने दिया बयान, ये गूगल पे पड़ा हुआ जाके पढ़ सकते हो, तो तब से लेकर के ये, ये करीब 15 दिन हो रहा है, 20 दिन हो रहा है, तब से लेकर market continue down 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 trend जा रही है। अभी से मार्केट में लोग पैसा निकालना चालू कर दिए। हाँ, कुछ, कुछ टाइम के लिए, कुछ हफ्ते के लिए मार्केट में, चाहे वो स्टॉक मार्केट हो, चाहे क्रिप्टो मार्केट हो, चाहे और कोई बाजार हो, उसमें से थोड़ी बहुत दिख सकती है आपको इंक्रीमेंट, लेकिन उसको स्टेबल मत मानना, क्योंकि यहाँ पर बिकवाली की संख्या बहुत ज़्यादा हो चुकी है। मार्केट कंटिन्यू धीरे धीरे डाउन में ही जा रही है, यहाँ पर बिकवाली की संख्या बहुत ज़्यादा है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। अभी अगर हम बात करें इसी के सिलसिले में, एक घटना है जिसको ब्लैक स्वैन घटना कहते हैं, ब्लैक स्वान यानी कि काला हंस। काला हंस घटना क्या होती है? काला हंस एक राइटर हैं नसीम निकोलास, ये लेबनानी राइटर हैं, लेबनानी अमेरिकी राइटर हैं। इन्होंने अपनी एक पुस्तक लिखी है इसी से संबंधित, आर्थिक इकोनॉमी से संबंधित। इन्होंने काला हंस यानी कि ब्लैक स्वैन के बारे में काफ़ी डिस्कशन किया। जब ऐसा सिचुएशन अनप्रेडिक्टेबल, यानी कि जैसे आप आ, ऐसी कोई घटना है जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते, जैसे जैसे क्या आपको कभी लगता है कि आदमी के दो आँख होती है, ठीक है, कभी तीन आँख तो होती नहीं है, लेकिन अभी अभी अचानक आपको ऐसे ही मिल जाए कोई आदमी कि अरे देखो ये तो तीन आँख वाला आदमी मिल गया, ठीक है। तो अनप्रेडिक्ट अनप्रेडिक्टेबल जो घटना होती है इसी को ब्लैक स्वैन घटना कहते हैं। तो ब्लैक स्वैन घटना आर्थिक मंदी को दर्शाता है, रिलेट करता है। अब ये इसका मतलब ये समझ मत समझ लेना कि आज ही सब कुछ होने जा रहा है, इसमें टाइम लगता है, हो सकता है छः महीने, हो सकता है एक साल, हो सकता है डेढ़ सालों तक भी लग सकता है। लेकिन अभी अगर वर्ल्ड न्यूज़ देखा जाए तो ऐसे कुछ न्यूज़ निकल के आ रही हैं, लेकिन ये कब अचानक से असरकारक हो जाएगा ये किसी को नहीं पता हो सकता है। तो कहने का मतलब है कि आगे आने वाले समय अगर आप एम्प्लॉयमेंट हैं तो आपको अपने खर्चे पर कंट्रोल करना है। कोई भी अगर आप सरकारी कर्मचारी हैं, प्राइवेट जॉब करने वाले हैं, कोचिंग पढ़ाने वाले हैं, जैसे भी आप इन, इनकम है, तो थोड़ा सा आपको क्या करना है कि अपने खर्चे पर कंट्रोल करना है। बड़े gadget, bike, wheeler, two wheeler, four wheeler, इन सब में इन्वेस्टमेंट नहीं डालना है। अगर इन्वेस्टमेंट की बात करी जाए तो यहाँ भी कम से कम डालिए या बहुत थोड़ा टेस्टिंग करके डाल सकते हो, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में आपको बच के रहना है, ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करना है कि बच के रहना है, क्योंकि आर्थिक स्थिति, हाँ इसमें क्या होगा, बहुत सारे इन्वेस्टमेंट से संबंधित चीज़ें, क्योंकि पूरा बाज़ार जो होता है ना इन्वेस्टमेंट और फंड एग्जीक्यूशन पर ही डिपेंड करता है। तो यहाँ पर देखा जा सकता है कि गोल्ड का जो प्राइस है वो भी हो सकता है घटेगा, हो सकता है नहीं, वो निश्चित है घटेगा ही, जैसे ही आर्थिक मंदी ये दर्शा रही है। अच्छा एक चीज़, जैसे अभी वर्ल्ड मार्केट में देखा जाए तो सभी कंट्रियां महंगाई को लेकर परेशान है, तो महंगाई कैसे कंट्रोल होती है इस पर हम थोड़ी सी चर्चा करेंगे। महंगाई दो तरीके से कंट्रोल होती है, एक तो प्रोडक्शन बढ़ा करके, यानी कि प्रोडक्शन बढ़ा करके। ध्यान दीजिए आपके भारत में प्रोडक्शन ऑलरेडी बढ़ा हुआ है, कैसे बढ़ा हुआ, कैसे आप कैलकुलेशन करोगे कि प्रोडक्शन आपका बढ़ा हुआ है। ध्यान दीजिए कि अपने यहाँ रॉ मटेरियल, जैसे किसानों लगभग सत्तर परसेंट पैंसठ परसेंट किसान हैं, भारत किसानों का गाँवों का देश है, तो यहाँ पर जो रॉ मटेरियल उपज होती है, प्रोडक्शन होता है, तो ये ज़्यादा होता है। जैसे किसानों के घरों में, घर में सॉरी, किसानों के खेतों में देखते हो कोई फसल तैयार हो गई है तो उस समय उसका रेट मिनिमम रहता है। अक्सर अपने यहाँ इंडिया में प्याज को लेकर काफ़ी मार्केट में चर्चा रहती है कि जब वो तैयार होता है तो चार रुपये, पाँच रुपये, आठ रुपये किलो रहता है, केजी रहता है, ठीक है। लेकिन कभी-कभी वो सौ रुपये के जी चला जाता है। कैसे चला जाता है? रॉ मटेरियल अपने, अपने यहाँ इंडिया में ज़्यादा है, ठीक है, ज़्यादा प्रोडक्शन होता है। तो इसमें क्या होता है कि बीच वाले मार्केट को मैनिपुलेट कर देते हैं, इसको स्टॉक कर लेते हैं, इस वजह से उसमें अ, रेट का उछाल आ जाता है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि प्रोडक्शन नहीं हो रहा, अपने यहाँ भरपूर प्रोडक्शन हर चीज़ का लगभग लगभग होता है, ठीक है। तो प्रोडक्शन बढ़ा हुआ है ऑलरेडी, प्रोडक्शन बढ़ा हुआ है तब भी महंगाई कंट्रोल नहीं हो रही है। तो महंगाई कंट्रोल करने के लिए क्या होता है कि मार्केट में जो पैसा है इसको खींचना पड़ता है। इसको कौन खींचेगी? इसको बैंकें खींचेंगी, आरबीआई खींचेगी। किस तरीके से खींचेगी? इसी वजह से परसेंट गिविंग जो दर प्रतिशत होता है, जैसे वो म्यूचुअल फंड है या एफडी है, तो उसमें परसेंटेज आपको ज़्यादा दिया जाता है। अभी अभी हाल ही की न्यूज़ है, अमेरिका ने बैंकों का दर प्रतिशत यानी कि जो परसेंटेज वो देते हैं उसका बढ़ा दिया, उन्होंने बढ़ा दिया है, काफ़ी सारा बढ़ा दिया है। तो क्या होता है कि लोग क्या करते हैं कि मार्केट से पैसा खींचते हैं, यानी कि निकालते हैं और वो बैंकों में ले जाके रखते हैं। उस समय थोड़ी सी महंगाई पर कंट्रोल होती है। भारत में भी यही सिस्टम होगा। भारत में अभी क्या होगा, इसका मतलब क्या है कि जब बैंकें पैसा मार्केट से खींचेंगे, यानी कि वो चाहेंगे कि मार्केट में जो पैसा है, लिक्विडिटी मनी, तरल मनी जो है मार्केट में जो चल रही है, उसको खींचने की कोशिश करेंगे। महंगाई कंट्रोल करने के लिए सबसे अच्छा एग्जाम्पल यही है। प्रोडक्शन बढ़ाना ऑलरेडी बढ़ा हुआ है, तो पैसा को, पैसा सबके पास अधिक हो गया है, तो इसको खींचना है बैंकों के थ्रू, उसको जमा कराना है, तो बैंक के परसेंटेज आपको ज़्यादा देंगे। एफडी करोगे उसके परसेंट ज़्यादा मिलेंगे, यानी कि कह सकते हो कि आने वाले समय में एफडी करोगे तो आपको ज़्यादा परसेंट मिलेगा। अभी के टाइम पे कर दोगे तो अभी तो कम मिलेगा, लेकिन जो अभी कर देंगे बाद में उनको कम मिलेगा, यानी कि जो अभी के रेशियो से ही मिलता रहेगा बाद तक का, लेकिन बाद में अभी उसके परसेंटेज और आपको इंटरेस्ट ज़्यादा दिए जाएंगे, तो बाद में आप एफडी भी कर सकते हो। जैसे ये इकोनॉमिक में आपको देखने को मिलेगा कि वाकई में हर मार्केट बहुत ज़्यादा डीप में जा रही है, लोगों की नौकरियां छूट रही है। जैसे कैंपस प्लेसमेंट होता है तो उसमें क्या होता है, जैसे सौ परसेंट लोगों को जॉब मिलना है तो उसमें क्या होता है, लगभग लगभग साठ से पैंसठ परसेंट लोगों को जॉब मिलता है, चालीस पर चालीस से पैंतालीस परसेंट, पैंतीस से चालीस परसेंट लोगों को जॉब ही नहीं मिलता। मतलब वो अच्छे क्वालिटी वाले हैं तब भी जॉब नहीं मिलेगा। और जो कंपनियां जॉब दे रही हैं या जो कंपनियां चल रही हैं उसमें एम्प्लॉयमेंट है, उनको बाहर किया जाता है। इसी को छटनी कहते हैं। अक्सर आए दिन देखते हो कि कंपनी में छटनी हो रही है। क्यों छटनी हो रही है? क्योंकि वो पेमेंट नहीं दे पाती है। कैसे देंगी पेमेंट? क्योंकि उनका प्रोडक्शन हो रहा है तो बिक नहीं रहा है। जैसे सेलिंग होगी उसका प्रॉफिट होगा तभी तो होगा। लेकिन इसी बीच देखा जाता है कि कुछ कंपनियों का प्रॉफिट बहुत ज़्यादा हो रहा है। ये कैसे होगा? ये मैनिपुलेशन से कम्प्लीटली होता है। जैसे अगर आपने देखा जाए तो कोरोना टाइम में जिस तरीके से लोगों का बिजनेस बंद हुआ, फैक्ट्रियां बंद हुई, लोगों के जॉब छिन गए, सब कुछ हुआ, लेकिन ध्यान दीजिए कि इसी दौरान stock market, share market, crypto market, इस तरह के जितने भी मार्केट थी उनके ग्राफ बहुत तेज़ी से ऊपर गए। मतलब सारे रिकॉर्ड, कई सालों के रिकॉर्ड टूट गए। कैसे हुआ? पैसा कहाँ से आया? तो पैसा इस तरीके से आया। अमेरिका में क्या हुआ कि महंगाई दर बढ़ रही थी, और इस दौरान कोरोना में उन्होंने फंडिंग का डिस्ट्रीब्यूशन किया, सस्ते दर पर ब्याज लोगों को बहुत सारा मुहैया करा दिया, अपने इंडिया में नहीं। लेकिन ध्यान दीजिए कि जब किसी कंट्री में इस तरीके से सौ सौ बिलियन डॉलर कम इंटरेस्ट पर अगर पैसा लोगों को दिया जा रहा है कि लो ज़बरदस्ती कुछ भी बाई करो, कुछ भी बाई करो, एप्पल का फ़ोन बाई करो, ये बाई करो, वो बाई करो, लोगों को पैसा दिया जा रहा है, बहुत कम इंटरेस्ट पे दिया जा रहा है कि आप लो ले जाओ, होम लोन कम दर पर, मतलब भर भर के बैंक के पैसा दे रही हैं। वो किसी गवर्नमेंट, किसी कंट्री की जो वो केंद्रीय बैंक होती है, जैसे अपने यहाँ आरबीआई है, अमेरिका में एफईडी है, फेडरल बैंक है, तो वो भर भर के पैसा देती है। अपने यहाँ कोई रूल आ जाए कि सबको पैसा दो, खूब पैसा दो, मार्केट से खूब वो खरीदारी करें, तो बिजनेस यहाँ पर सामान्य दिखने लगेगा। आपको बहुत सस्ते दर पे, जैसे अभी देखोगे तो चौदह चौदह परसेंट, अठारह अठारह परसेंट पे आपको ब्याज पे पैसा मिलता है बैंकों से, ठीक है। और, और भी कुछ लेते हो तो नौ नौ दस दस परसेंट पे गाड़ी वाड़ी मिलती है। तो ये सब सस्ता मिलने लगेगा आरबीआई के निर्देशानुसार, ताकि मार्केट अच्छी हो जाए। लेकिन इसके बैड इफेक्ट बहुत रहते हैं, ऐसे नहीं करना चाहिए। तो अमेरिका में क्या हुआ कि उन्होंने बहुत सारा पैसा लोगों को दे दिया, वही पैसा वर्ल्ड मार्केट में लग गया। अपने यहाँ Share market में भी काफ़ी इन्वेस्टर ने इनपुट किया पैसा, क्रिप्टो मार्केट ऑलरेडी एकदम भागने लगा, एकदम बहुत तेज़ भागने लगा, इतना तेज़ भागने लगा कि कई सालों का रिकॉर्ड बहुत हाईएस्ट तौर पे वो जाने लगा। उसके बाद क्योंकि देखिए कोरोना काल में सारी कंपनियां बंद है, जॉब सबकी छूट चुकी है, पैसे आ नहीं रहे हैं, तो आखिर कौन सा पैसा था जो कि मार्केट को इतना ग्रो किया? कौन सा मार्केट हो सकता है, कहाँ का पैसा है? तो यही सारे पैसे थे। उसके बाद जैसे जैसे कोरोना ख़त्म हुआ, उसके बाद फिर क्या हुआ, ये, ये मैं क्यों बता रहा हूँ, ये सारे जो एलिमेंट है ना मार्केट की अव्यवस्था के लिए जिम्मेवार होते हैं। किसी को ज़्यादा दे देना भी गलत हो जाता है और किसी से छीन लेना भी गलत हो जाता है। यही चीज़ है मार्केट का संतुलन, हमेशा संतुलन बना हुआ। और मार्केट का क्यों, हर चीज़ का संतुलन में रहता है तभी वो अच्छा लगता है, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ कि जैसे जैसे कोरोना के बाद मार्केट बहुत हाई अप चली गई, कोरोना धीरे धीरे ख़त्म होने को आया, मार्केट बाज़ार सामान्य में अवस्था में लौटने लगे, लोग अपने जॉब को जाने लगे, कंपनियां खुलने लगी धीरे धीरे, जो कई महीनों से आठ आठ दस दस महीने से बारह बारह मंथ चौदह चौदह मंथ से बंद पड़े थे, सारे काम धीरे धीरे लाइन पे आने लगे। उसी के बाद क्या हुआ, यूक्रेन कांड हो गया, यूक्रेन युद्ध हो गया। यूक्रेन युद्ध में क्या हुआ कि बहुत सारे पैसे मार्केट से एग्जिट किए गए। फूड सप्लाई, जो सप्लाई चैन होती है, फूड ही क्यों, सारी सप्लाई चैन, क्रूड ऑयल से लेकर के जितने भी रॉ मटेरियल होते हैं या फाइनल प्रोडक्ट होता है, जो बहुत सारे आयात निर्यात के साधन होते हैं, वो सब प्रभावित हुए। उसमें फिर मार्केट का डामाडोल हुआ। इस तरीके से बहुत घटनाएं हुई जो कि मार्केट को अव्यवस्थितकरण कर दी। और यही वजह है कि फिर जैसे यूक्रेन का युद्ध ही स्टार्ट हुआ, वैसे ही मार्केट डाउन स्टार्ट हो गई। Share market, crypto market और भी जो कंपनियां इन्वेस्टमेंट, बड़ी-बड़ी कंपनियां जो किसी अदर कंट्री में इन्वेस्टमेंट डालती हैं, वहाँ की लेबर कॉस्ट सस्ता पड़ता है, इस वजह से जगह-जगह इनपुट किए जाते हैं पैसा, तो वो सब पैसा निकालने लगे, भैया निकालो नहीं तो मार्केट बैठ जाएगा, ठीक है। और जैसे ही पैसा निकालना चालू हुआ, सारी मार्केट, स्टॉक मार्केट में देखिए ना कितने कितने शेयर चालीस चालीस, पचास पचास, साठ साठ, पैंसठ पैंसठ, सत्तर सत्तर परसेंट गिर चुके हैं। अभी और गिरने का उम्मीद है। देखिए, जो लोग कंटिन्यू स्टॉक मार्केट में या क्रिप्टो मार्केट में काम करते हैं तो उनमें कुछ वेल्स चलते हैं, तो वे लगातार मैसेज देते रहते हैं कि नहीं नहीं मार्केट अप करेगी, ठीक है, मार्केट अप करेगी। लेकिन रियल में मार्केट जो अप करती है ना, वो वर्ल्ड वाइड मार्केट को लेकर के अप या डाउन दोनों जिम्मेवार होता है। वर्ल्ड मार्केट वेल के कहने से कुछ घंटे के लिए, कुछ दिन के लिए, दो हफ्ते के लिए, पंद्रह बीस दिन के लिए हो गया तो अब ये मत कहना कि सर आपने तो ये कहा था, ये कैसे हो गया, वो अलग मैटर होता है। लेकिन कहीं ना कहीं फाइनल वही होता है, जैसे अभी लेटेस्ट में यूक्रेन युद्ध के बाद मार्केट कंटिन्यू डाउन जा रही है, लोग पैसा निकाल रहे हैं, और लोग ही नहीं, बड़ी-बड़ी कंपनियां जो अदर अदर कंट्री में, जैसे बहुत सारी फॉरेन की कंट्री, फॉरेन की जो कंपनियां हैं भारत में इन्वेस्टमेंट करा है, वे भी पैसा कंटिन्यू निकाल रही हैं। और यही वजह है कि स्टॉक मार्केट कंटिन्यू नीचे जा रहा है, क्रिप्टो मार्केट कंटिन्यू नीचे जा रहा है। और जो भी महंगाई से पीड़ित हैं, ये वाला जो सिस्टम है, डिमांड, प्रोडक्शन, उत्पादन और मार्केट में जो पैसा है, तो बैंकें अभी पैसे को मार्केट से खींचना चालू करेंगी तो और आपको प्रॉब्लम आएगी। तो क्या करना है आपको इस दौरान, अपने आप को अवेयर करना है, इस न्यूज़ को पढ़ते रहना है कि हमें क्या करना है। तो इस दौरान आपको क्या करना है कि जो आपके बड़े खर्चे हैं, बड़े खर्चों में आपको बचना है। अगर आप उम्मीद कर रहे हैं कि हमको छः महीने के अंदर अंदर फोर व्हीलर लेना है तो मत लीजिए, मैं तो कहूँगा मत लीजिए। अच्छा हाँ, ये कैसे आपको पता चलेगा कि महंगाई दर कंट्रोल में है या इकोनॉमिक कंट्रोल में आ चुकी है, अब कोई खतरा नहीं है? तो इसको देखने के लिए आप गूगल पे जाएंगे, प्राइस इंडेक्स, ठीक है, इन्फ्लेशन इंडेक्स, महंगाई दर आप चेक करेंगे तो महंगाई दर का जो एवरेज प्राइस होता है वो लगभग चार, साढ़े चार परसेंट, चार परसेंट, साढ़े तीन परसेंट इसी बीच रहना चाहिए। अभी सात परसेंट चल रही है महंगाई दर, अभी सात परसेंट चल रही है। कभी-कभी ये दस, कोरोना में दस बारह परसेंट, चौदह परसेंट तक चली गई थी, अभी सात परसेंट तक चल रही है। इसको एवरेज में चार परसेंट हो जाना चाहिए। जब आपका इंडेक्स चार परसेंट हो जाए तो समझ लेना कि हाँ अभी सब कुछ नॉर्मल है। दूसरी चीज़ आपको पता भी लग जाता है कि कंपनियां छटनी कर रही हैं, इसका मतलब उनके पास पैसा नहीं है देने के लिए। बहुत सारी अव्यवस्थाएं इस तरीके से होती रहती है जो कि आपको पता चल ही जाता है अगर आप रेगुलर पेपर पढ़ रहे हैं। नहीं पढ़ रहे हैं तो आप ऐसे कुछ न्यूज़ से भी आप पता कर सकते हो। तो ब्लैक स्वान की घटना यही घटना है जो कि अनप्रेडिक्टेबल घटना बाजार में हो जाता है और वहाँ पर इकोनॉमिक क्राइसिस में आ जाती है। यही सिस्टम ब्लैक स्वान की घटना के नाम से जाना जाता है। इसके, इस बुक के राइटर जो हैं वो निकोलस नसीम निकोलास हैं जो कि लेबनानी राइटर हैं, लेबनानी अमेरिकी राइटर हैं, तो उन्होंने इस बुक को लिखा, इसको आप पढ़ सकते हो, काफ़ी अच्छा। तो फ्रेंड्स चलते चलते अब उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। एक चीज़ है इन्वेस्टमेंट से संबंधित, थोड़ी देर के लिए समथिंग शॉर्ट टर्म के लिए आप इन्वेस्टमेंट डाल सकते हो, ट्रेड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। स्टॉक मार्केट हो, क्रिप्टो मार्केट हो, यानी कोई भी मार्केट हो, जो भी आप जहाँ पर करते हो, ठीक है। तो थोड़ी टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट डाल सकते हो, शॉर्ट ट्रेड कर सकते हो, लेकिन बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट अभी डालने के लिए सिचुएशन ठीक नहीं है। गोल्ड, स्टॉक, क्रिप्टो मार्केट सारे के सारे अभी डाउन के चांसेस बढ़ रहे हैं। ये हम नहीं कह रहे हैं, ये वेल नहीं कह रहा है, ये वर्ल्ड मार्केट कह रही है। तो आप गूगल पर इसके बारे में डिटेल में पढ़ें, सारी जानकारी आपको कंप्लीट मिल ही जाएगी। तो इस तरीके से जैसे आप जर्मनी का भी न्यूज़ देख सकते हो, यूरोपियन कंट्री महंगाई से परेशान है, अमेरिका में भी महंगाई से परेशान है। इस तरीके से वो लोग कुछ अव्यवस्थाएं जो बन रही उसको दूर करने के लिए कुछ ना कुछ करेंगे और कुछ ना कुछ करेंगे, मार्केट से पैसा खींचेंगे, प्रोडक्शन बढ़ाएंगे महंगाई कंट्रोल करने के लिए। तो एक बार अव्यवस्था आएगी, इतनी अव्यवस्था आएगी कि लोगों के पास पैसा नहीं रहेगा। अच्छा, एक चीज़ और है कि आप तो सोचोगे अरे हमारा पैसा हमारे हाथ से कौन लेके चला जाएगा, तो मैं बता दूं, जब मार्केट से पैसा जाने लगता है बैंकों की तरफ या कहीं भी जाने लगता है तो आपको पता भी नहीं चलेगा और आपके बैंक का पैसा आपके हाथ आपके हाथ के थ्रू ही जाएगा। सपोज that अभी कोई मोबाइल है, एप्पल का फ़ोन है, पचास हज़ार का है ना, जिस समय पैसा जाने वाला होता है ना, वही एप्पल का मोबाइल आपको सत्तर परसेंट छूट पे मिलने लगेगा। आओ ले जाओ, बाईस हज़ार की फ्रिज आपको सात हज़ार में मिलेगी, आओ ले जाओ। जितने भी गैजेट हैं महंगे महंगे, जो भी आप लेना चाहते हो, आओ ले जाओ एकदम सस्ते में। तब आप पैसा दोगे कि नहीं? अच्छा, ये चीज़ आपको पता भी नहीं चलेगी, आपके पैर से आपका जूता कोई गायब कर लेगा, आपको पता नहीं चलेगा। इसी को कहते हैं आंखों से काजल ले जाना। मार्केट जब क्रैश होती है तो किसी को पता नहीं चलता, वो धीरे धीरे अंदर अंदर सब हो जाता है। जब उसका इफेक्ट लंबा दिख जाता है तब लोगों को दिखता है अरे ये तो मार्केट क्रैश हो चुकी है, ठीक है, क्रैश हो रही है। काफ़ी लोग बच भी जाते हैं, जो सतर्क रहते हैं वो बच जाते हैं, काफ़ी लोग इसके चपेट हो जाते हैं। जैसे अमेरिका की वजह से crypto market, share market corona काल में बहुत तेज़ ऊपर गया। भारत के कुछ गरीब पूंजीवाद लोग जो गरीब हैं, थोड़े थोड़े जिनके पास पैसे हैं, उन्होंने भी अपने पैसे मार्केट में डाल दिया, वो भी लास्ट में डाल दिया, क्योंकि वो देख रहे हैं होता क्या है, जब इस तरह से वेल एक्टिव होते हैं तो जो कम पैसे वाले लोग हैं वो न्यूज़ को देख करके बाद में ही तो फंस जाते हैं और आज उनके पैसे बहुत डाउन हो चुके हैं। तो कभी भी कभी भी पैसे का लेके दुरुपयोग ना करें। कभी भी पैसे को कहीं इन्वेस्टमेंट करने से पहले कम से कम उसके छः महीने पहले से आप उस चीज़ का अध्ययन करो। अगर आप एफडी करने जा रहे हो, म्यूचुअल फंड में पैसे डालने जा रहे हो, किसी भी कंपनी का शेयर में इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हो, तो पहले छः महीने से पहले इकोनॉमी का अध्ययन करो। मार्केट क्या है, महंगाई क्या है, अभी फला कंट्री की न्यूज़ क्या है, और अदर अदर जो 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 कंट्रियाँ मार्केट को ज़्यादा मैनिपुलेट करती हैं, जैसे रूस की मार्केट हो गई, यूरोप की मार्केट हो गई, अमेरिका की मार्केट हो गई, बहुत ज़्यादा इन तीनों की वजह से पूरी मार्केट कभी अप कभी डाउन, कभी क्राइसिस कभी धड़ाम, इस तरीके से सेंसेक्स निफ्टी सब प्रभावित होता है वर्ल्ड वर्ल्ड वाइड, ठीक है। तो इन चीज़ों का ध्यान में रखने के बाद ही आप इसका फाइनल डिसीजन ले सकते हो कि हाँ ये आपके लिए सही समय है कि नहीं। थोड़ा बहुत कमी बेशी तो कभी भी कर सकते हो, उसकी बात नहीं हो रही है। लेकिन अगर तो कहने का मतलब इस वीडियो का पर्पज़ क्या है कि अभी आपको आगे संभल के रहना है, आपको पैसे बचा के चलने हैं अपने दवा के लिए, अपने खर्चे के लिए, अपने भोजन पानी के लिए, सब कुछ करने के लिए। खर्चे कम से कम करें, महंगे गजट जो भी लेने वाले हैं कम से कम छः महीना एक साल के लिए इसको टाल दें, पूरी तरीके से अवॉइड करें। अपने चाहने वाले अपने दोस्तों को भी वीडियो शेयर करें कि इस तरीके से घटना आने वाली है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये कोई कोई मार्केट को मैनिपुलेट करने वाले व्हेल नहीं करें, ये वर्ल्ड मार्केट कह रही है। अभी जो सिचुएशन है, आप पर डे अखबार में देखिए, पर डे न्यूज़ में देखिए, सारी न्यूज़ आपको कंप्लीट मिल जाएगी, अपने से भी अध्ययन करें। तो फ्रेंड्स उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा, और वीडियो को पसंद आया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, टेलीग्राम को भी ज्वाइन करें, और एक लाइक तो बनता है। तो मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ अगले वीडियो में जल्दी ही, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।